हेलो फ्रेंड्स, आज हम श्राद्ध के लिए बिना ऑनियन और लहसुन की फुल वेज थाली की रेसिपी शेयर करूंगी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वेज थाली बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल और चावल का कुकर लगाएं, एक साथ बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने आधा कप दाल को आधा घंटे पहले भिगो के धो के उसको बाउल में ले लिया है। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक। उसके बाद हम ऐड करेंगे एक से डेढ़ कप जितना पानी, अच्छे से मिक्स करेंगे। बाद में मैंने राइस को भी 10 मिनट पहले भिगो के रख के धो के ले लिया है, उसका पानी निकाल दिया है। तो मैंने एक कप और वन फोर्थ कप जितना चाहे राइस लिया था, तो मैंने एक कप और आधा कप पानी डाला है। मैंने राइस में नमक नहीं डाला है, अगर आप खाते हैं तो आप डाल सकते हैं। बस तो अभी बड़ा कुकर लेना है, उसके अंदर ये डब्बा ऐड कर देना है। दाल के अंदर हम पीनट्स भी ऐड करते हैं, तो मैंने यहाँ पे पीनट्स को भी ऐड कर दिया है। उसके बाद हमने जो राइस का डब्बा है वो ऐड कर देंगे। उसके बाद ढक्कन लगा लेंगे। कुकर के अंदर नीचे मैंने पानी अच्छे से रखा है, उसके ऊपर हमें डब्बे को रख के कुकर को बंद कर देना है और उसकी हमें तीन से चार सीटी लगा लेनी है। तब तक यहाँ पे हम जो दूध पाक यानी कि खीर बनाना है वो बना लेंगे। तो यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लेना है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे आधा चम्मच घी। उसमें एक फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा और आपका दूध भी नहीं चिपकेगा। उसके बाद हम फुल फैट वाला दूध लेंगे, मैंने आधा लीटर लिया है। उसके बाद दूध को हमें उबालना है। तब तक यहाँ पे मैंने केसर को भिगो के रख दिया है। आधा चम्मच केसर के अंदर दो चम्मच दूध ऐड करके साइड पे रखेंगे। यहाँ पे उसके अंदर चावल ऐड करने के लिए वो भी मैंने आधा घंटे पहले भिगो के रख दिया है। दो बड़े चम्मच चावल लिए हैं, आधा कप पानी ऐड कर किया है। यहाँ पे आप देखेंगे कि दूध अच्छे से उबलना चालू हो गया है। जैसे ही दूध उबलना चालू हो जाए, अभी हमने जो राइस भिगो के रखे थे वो पानी निकाल के सारे ऐड कर देने हैं। पहले हमें दूध को अच्छे से उबालना है, उसके बाद ही हमें चावलों को मिक्स करना है और गैस की आंच धीमी करके हमें उसको पाँच से छः मिनट तक अच्छे से बॉईल करना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बीच में कि हमारा जो चावल है वो पकना स्टार्ट हो चुके हैं। तो एक बार मिक्स करेंगे और यहाँ पे मैं चेक भी कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि चावल बहुत ही अच्छे से मैश हो गए हैं। तो बस अभी हमने केसर वाला दूध को भी ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने चिरौंजी ऐड की है, चीनी ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच या फिर अपने टेस्ट के अनुसार, आधा मच आधा चम्मच इलायची पाउडर और दो बड़े चम्मच ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे और पाँच मिनट और उबालेंगे। तो बस हमारा जो दूध पाक है वो ठीक हो चुका है और ज़्यादा नहीं बॉईल करेंगे। अगर आपको खीर पसंद है तो आप और भी बॉईल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम आलू और मटर की सब्जी बनाएंगे। उसके लिए मैंने दो पोटैटो, मटर और दो टमाटर की पेस्ट करके तैयार कर ली है। कुकर में बनाएंगे तो कुकर को गर्म करने के बाद दो बड़ा चम्मच ऑयल गरम करेंगे, आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे।
उसके बाद हम यहाँ पे थोड़े खड़े मसाले, तीन लौंग और छोटा टुकड़ा दालचीनी का ऐड करेंगे ताकि उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आए। आधा चम्मच यहाँ पे हींग ऐड की है, एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। गैस की आंच यहाँ पे स्लो रखनी है। उसके बाद हमने जो पेस्ट टमाटर की बना के रखी है वो ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, उसके बाद धनिया जीरा पाउडर को भी ऐड कर देंगे। तो बस यहाँ पे मैंने मसाले ऐड कर दिए हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे और जब तक कि तेल ट्रांसफ़र ना हो जाए तब तक हमें उसको पकाना है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक को भी ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप
तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ग्रेवी बहुत ही अच्छे से पक गई है, सारे मसाले भी बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो बस अभी हमने जो आलू कट करके रखे हैं वो सारे ऐड कर देने हैं, पानी नहीं ऐड करना है। ऐसे ही सारे आलू निकाल के ऐड करेंगे और साथ में ही मटर को भी ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे गरम मसाला एक चम्मच जितना, अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी ऐड करेंगे करीब आधा चम्मच जित-, आधा कप जितना। उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे, कुकर का ढक्कन लगाएंगे और उसकी हमें दो सीटी लगा देनी है। तो यहाँ पे दो सीटी लग गई है, कुकर ठंडा हो चुका है। खोल के देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा सब्जी बना है। फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड करके ऐड कर देंगे। अभी हम दूसरी सब्जी बनाएंगे। यहाँ पे मैंने भिंडी ली है ढाई सौ ग्राम, मैंने कट करके धो के अच्छे से सुखा लिया है। उसके बाद कढ़ाई के अंदर तेल डाल के आधा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे, चुटकी भर हींग ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और सारी भिंडी कटी हुई है वो सारी इसके अंदर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और उसको ढक के पाँच से छह मिनट के लिए पकाएंगे ताकि भिंडी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। गैस की आंच यहाँ पे एकदम स्लो फ्लेम में ही रखनी है। तो मैंने ढक्कन लगा लिया है। अभी मसाला तैयार करें तो यहाँ पे मैंने मूंगफली का पाउडर लिया है, तिल लिया है एक चम्मच, वो भी मैंने पाउडर कर दिया है। यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, दो बड़े चम्मच धनिया जीरा पाउडर लिया है, एक चम्मच गरम मसाला लिया है। फिर बाद में हम दो चम्मच बेसन वो भी भुना हुआ ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, चीनी को भी ऐड करना है और उसके बाद लेमन का जूस ऐड करना है एक बड़ा चम्मच और फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमारी भरवा वाले मसाला की मसाला तैयार हो चुका है। यहाँ पे हम खोल लेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे भिंडी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो जो मसाला तैयार किया था वो भी ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसको ढक के फिर से दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि मसाला बहुत ही अच्छे से सब्जी के अंदर मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन को लगा लिया है। दो मिनट हो चुका है, ढक्कन को खोलेंगे तो बहुत ही भरवा वाली टेस्टी वाली भिंडी की ड्राई सब्जी भी बनके तैयार हो चुकी है। तो बस अभी गैस को बंद कर लेंगे और ये सब्जी को भी हमें साइड पे रखना है। तो दो सब्जी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। यहाँ पे हमारा जो दाल चावल का कुकर है वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है।
तो अभी हमें खोल के निकाल देना है, यानी कि चावल भी पक के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया चावल बने हैं। अच्छे से निकालेंगे क्योंकि कुकर गर्म है। तो चावल भी बहुत अच्छे से पक गए हैं और दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। तो अभी हम दाल बनाएँगे, गुजराती दाल। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी दाल अच्छे से मैश हो जाए। कढ़ाई को गर्म करेंगे, दो चम्मच तेल ऐड करेंगे, एक चम्मच यहाँ पे राई ऐड करनी है, वन फोर टी स्पून जितना मेथी के दाने ऐड करने हैं, चुटकी भर हींग ऐड करनी है, दो सूखे लाल मिर्च और करी पत्ता ऐड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। एक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर, धनिया जीरा पाउडर और दो बड़े चम्मच हम ऐड करेंगे जैगरी यानी कि गुड़। अगर आप गुड़ नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। गुजराती दाल खट्टी और मीठी रहती है तो मैंने दोनों ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैंने दाल बॉईल की थी वो भी ऐड कर दी है, साथ में एक बड़ा कप पानी को भी ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे गरम मसाला ऐड करेंगे आधा चम्मच, उसके बाद नमक ऐड कर देंगे और साथ में ही हमें यहाँ पे नींबू का रस भी ऐड कर देना है दो चम्मच जितना। और दाल को हमें 10 मिनट तक बॉईल करनी है तो हमारी दाल भी पक के तैयार हो चुकी है। फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड करेंगे और दाल को भी साइड पे रखेंगे। उसके बाद हम पूरी के लिए आटा तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप गेहूं का आटा, दो चम्मच ऑयल और आधा कप पानी से टाइट आटा गूंद लेना है। आटे को अच्छे से मसल मसल के गूंदना है ताकि पूरी बहुत ही बढ़िया बने। आप देखेंगे कि आटा बहुत ही अच्छे से गूंद के तैयार हो चुका है। लास्ट में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और अच्छे से मसल लेंगे। तो यहाँ पे आटा तैयार है, उसको 10 मिनट का रेस्ट देंगे। 10 मिनट के बाद हम पूरी बना लेंगे। तो 10 मिनट हो चुकी है, हमें छोटे छोटे पेड़े तैयार कर लेने हैं। आपको जितनी छोटी बड़ी पूरी पसंद है उस हिसाब से आप उसके पेड़े तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पूरी को भी बेल देंगे। पहले हम पूरी को बेल देंगे, उसके बाद फ्राई करेंगे। तो जब पूरी बेल रहे हो तभी हमें तेल को भी गर्म करने के लिए रख देना है। तो यहाँ पे हमारी पूरी भी अच्छे से बेल के तैयार हो चुकी है, ज्यादा पतली नहीं बेलनी है। तो यहाँ पे पूरी बन के तैयार है, तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए उसको फ्राई कर लेंगे। हल्के हाथ से प्रेस करेंगे तो पूरी भी बहुत ही अच्छे से फूल जाएगी। बस सेम तरीके से हमें सारी पूरी को फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी पूरी भी तैयार हो चुकी है। अभी हम मेथी के गोटे यानी कि मेथी के पकोड़े बनाएंगे। एक कप बेसन लिया है, एक चम्मच सूजी ऐड करेंगे ताकि क्रिस्पी बने। दो कटे हुए हरे मिर्च ऐड करेंगे, मेथी ऐड करेंगे, अच्छे से धो के काट ली है एक कप, और फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देंगे, नमक ऐड करेंगे, चीनी को भी ऐड करेंगे और यहाँ पे मैंने ब्लैक पेपर यहाँ ऐड किया है। तो बस अभी हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से बैटर को बना लेना है। जैसे नॉर्मल पकोड़े का बैटर बनाते हैं बस वैसे ही हमें बनाना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। आपको ट्राई करना है कि अच्छे से पकोड़े बन रहे हैं, ज्यादा गीला ना हो जाए बैटर, उस बात का भी ध्यान रखना है। उसको 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। उसके बाद वन फोर टी स्पून जितना खाने का सोडा, एक चम्मच लेमन जूस मिला के अच्छे से उसको मिक्स करना है ताकि हमारा बैटर फ्लफी हो जाए।
उसके बाद हमें तुरंत ही गरम ऑयल ऐड करना है ताकि पकोड़े खाने में सॉफ्ट जालीदार बने। तो यहाँ पे मैंने हॉट ऑयल ऐड कर दिया है, हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और साथ में ही तेल को गर्म करने के लिए पहले से ही रख दिया है। तो बस, तो चलिए अभी हम उसके पकोड़े बना लेंगे। तो यहाँ पे मेथी के पकोड़े भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, आप देखेंगे। आपको जितनी छोटी बड़ी साइज पसंद है उसके हिसाब से ऐड कीजिए और अच्छे से मिक्स कीजिए। तो बस यहाँ पे गैस की आंच मीडियम रखें और अच्छे से क्रिस्पी हो जाए तब तक उसको फ्राई करना है। तो हमारे ये मेथी के पकोड़े भी बन के तैयार हैं, यानी कि फुल थाली बन के तैयार है। उसके साथ थोड़ी सी मिर्ची को भी फ्राई कर लेंगे और पापड़ को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी फुल थाली बनके तैयार है। इसमें मैंने दो सब्जी बनाई है, पकोड़े बनाए हैं, दाल चावल पूरी और दूध पाक बनाया है। तो आप भी ये Gujarati Thali को जरूर ट्राई कीजिए। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा। हमारी YouTube channel Gujarati kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिए। अगर रेसिपी गुजराती में देखना चाहे तो गुजराती किचन को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।